आगामी उत्तर प्रदेश के चुनाव की जो तैयारियाँ हैं सभी पार्टियों में काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही हैं। पूरे प्रदेश के साथ ही पाँचों राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की को लेकर के जितने भी राजनीतिक दल हैं उसको प्रत्याशियों को लेकर के मंथन हो रहा है। आपको बता दें कि चुनाव के इस सफ़र में हम पहुँचे हुए हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के गृह जनपद गोरखपुर में, और आपको बता दें कि इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए गोरखपुर जनपद के सहजनवा विधानसभा से बसपा के प्रत्याशी सुधीर सिंह हैं, जो विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत आने वाले पिपरौली ब्लॉक से प्रमुख भी रह चुके हैं। तो सर, स्वागत है आपका इस चुनावी महासफर में।
धन्यवाद।
बसपा ने आपको प्रत्याशी बनाया है सहजनवा सीट से। सहजनवा गोरखपुर जनपद का एक प्रमुख सीट माना जाता है, चूँकि शहर से सटे हुए हैं और आपके विधानसभा सीट के अंतर्गत ही गीडा आता है। तो सबसे पहला सवाल हम यही करना चाहेंगे आपसे, क्योंकि प्रत्याशियों की लिस्ट में प्रथम कड़ी में ही आपका नाम शुमार है, प्रथम चरण में ही आपके नाम को घोषित किया, कैसी तैयारी है आप लोगों की?
देखिए, अभी आपने बताया कि प्रथम बात जो है कि गीडा की आ गई, तो अगर गीडा की बात यहाँ पर आई हुई है तो मैं पूछना चाहूँगा, इसके पहले जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उस भारतीय जनता पार्टी की सरकार से मैं पूछना चाहूँगा कि जिस ज़मीन के सर्किल रेट के लिए ये आंदोलन एक बार किया करते थे, आज जो है कि भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार है, आखिर जो है कि पंद्रह साल अट्ठारह साल से जो है यहाँ का सर्किल रेट क्यों नहीं बढ़ा? आप देखे होंगे कि आप अभी जो फोर लेन जो बन रहे हैं, फोर लेनों में जो है कि सारे जो भी किसान हैं उनको छः लाख, साढ़े छः लाख, सात लाख रुपया डिसमिल के हिसाब से उनको ज़मीनें, ज़मीनों का जो है कि मुआवजा मिलता है। मगर अगर बात कर ली जाए गीडा की ज़मीन की, तो गीडा की ज़मीन जब ली जाती है तो गीडा की ज़मीन बहत्तर हज़ार रुपया डिसमिल के हिसाब से अभी इस समय पेमेंट होता है। और बहत्तर भागे चार कर दीजिए, बता देते हैं चार गुना मैं दे रहा हूँ, मगर अगर बहत्तर हज़ार रुपया जो है कि वो चार गुना पे बहत्तर हज़ार रुपया है तो आप सर्किल रेट जान सकते हैं कि क्या है। और जब ये गीडा वाले इसको जो है कॉलोनी डेवलप करके बेचते हैं तो आठ लाख नौ लाख रुपया डिसमिल बेचते हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है भाई? मान लीजिए अभी आ, किसी जगह पे आप अभी देखिए, अभी हम ही लोग की ज़मीनें हैं, काले सर के अगल बगल की ज़मीनें, सारी ज़मीनें निकल गई और जो है कि उसको व्यावसायिक रूप से बेच रहे हैं तो नौ साढ़े नौ लाख रुपया डिसमिल बेच रहे हैं, और हमसे जो ली गई वो बहत्तर हज़ार रुपया डिसमिल ली गई। यहाँ का किसान इतना परेशान है, इतना बेबस है कि वो कुछ बोल नहीं पाता है। जब वो जो है कि कहीं रोड पे उतरने का काम करता है तो उसको लाठियाँ मिलती हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई ज़मीनी स्तर का आदमी ही नहीं है।
क्या होना चाहिए, क्या बदलाव होना चाहिए? आप ये समस्याएं गिना रहे हैं, इसकी निदान क्या है?
सर्किल रेट, पहली पहली बात तो यहाँ पर जो है सर्किल रेट बढ़ना चाहिए। जो भी ज़मीनें यहाँ पर, अब तो बहुत सी ज़मीनें निकली गई हैं, कम से कम जो है कि काले सार वाले लोग छल गए, छले गए, तो अब आगे जो है कि तेनुहारी और सारा जो ज़मीनें हैं इन सबों का तो कम से कम जो है सर्किल रेट बढ़ना चाहिए। भैया चलो, या तो हम लोगों को भी मिला हुआ है, हम लोग को भी थोड़ा सा बढ़ा के मिल जाना चाहिए कि सर्किल रेट बढ़िया मिले। आप बताओ जो है कि यही बगल में जो है कि काले सर की ज़मीन के इस पार नदी है, नदी के अंदर जो है कि हमारे ही चाचा जी का ज़मीन निकला और वो जो है कि साढ़े छः लाख रुपया डिसमिल पाते हैं, और जो है कि उस नदी के बगल में बंधे के इधर हमारी ज़मीनें जो है कि ली जाती है तो बहत्तर हज़ार रुपया ली जाती है। तो कम से कम जो है कि सरकार जो है कि समानता तो करे, क्यों नहीं समानता कर रही है भाई? समानता करनी चाहिए। और मैं जो है कि विधायक होऊंगा तो निश्चित रूप से इस चीज़ के लिए आंदोलन होगा, इस चीज़ के लिए जो है कि मैं रोड पे उतरने का काम करूंगा। यहाँ पर आप देखे होंगे कि ज़मीनें तो हमारी ले ली जा रही हैं, ज़मीनें चलिए आप ले लिए, हम तो गीडा के विकास अपने रोजगार के नाते हम लोग ज़मीनें देते हैं, और जब रोजगार की बात आती है तो रोजगार किसको दी जाती है? गुजरात और बिहार और हर जगह से जो है कि लोग आते हैं, और लोग आते हैं करते क्या है यहाँ जानते हैं आप? यहाँ पर जो भी लेबर होते हैं, लेबरों को जो है कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रखा जाता है। ये भारतीय जनता पार्टी तो जो है कि रेल रेल जेल सब बेच डाली, और उसके बाद जो है कि रह गया बात जो है कि जो जहां पर अभी आज आज आप देखेंगे कि जो नियम है, जो जो नियम है उद्योग उद्योग का, उस उद्योग के नियम के हिसाब से यहाँ पर बारह हजार रुपया जो है कि पे होनी चाहिए, दस घंटे जो है कि ड्यूटी होनी चाहिए। मगर जो है यहाँ पर गरीबों का खून चूसने का जो काम हो रहा है, यहाँ पर जो है साढ़े सात हजार रुपया पे पे और बारह बारह घंटा नौक-, यहाँ पे नौकरियां कराई जा रही हैं लेबरों से। और हो क्यों रहा है? क्योंकि रांची इधर उधर से सारे लोगों से जो है कि बुला लेते हैं।
आप आपका कहना है स्थानीय लोगों को जो यहाँ पे होना चाहिए, स्थानीय लोगों को नहीं नहीं मिल पा रहा, ये
स्थानीय लोगों को तो नौकरी मिलनी ही नहीं है। अगर कोई चला गया स्थानीय आदमी की अरे कहाँ के हो तुम, पैंतीस किलोमीटर एरिया के अंदर के किसी भी जो है कि गीडा में ये लोग नौकरी देने का काम नहीं करते हैं।
ये एक बड़ी समस्या।
और निश्चित रूप से सुधीर सिंह विधायक होंगे तो 50% यहाँ के जो उद्योगपति हैं उन लोग पहले सुन लें कि 50% यहाँ के लोगों को पहले तो उनको रोजगार देना पड़ेगा, और जो बारह बारह घंटा ड्यूटी करा रहा है संविधान के हिसाब से उसकी ड्यूटी हो, संविधान के हिसाब से जो है कि उसकी पे तय हो। अगर ऐसा नहीं होगा तो निश्चित रूप से हम लोग उनकी फैक्ट्रियां भी नहीं खुलने देंगे।
प्रदेश में इस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मुख्य लड़ाई देखने को जो आ रही है वो समाजवादी पार्टी से है, प्रमुख लड़ाई।
देखिए, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है किससे लड़ाई है किससे नहीं लड़ाई है, समाजवादी कहाँ लड़ रही है कहाँ क्या लड़ रही है, ये मेरे जो शीर्ष की नेतृत्व है हमारे जो है कि सतीश चंद्र मिश्रा जी से पूछिए, हमारी मुखिया बहन जी से पूछिए, हम महासचिव जी बात करेंगे, इसके लिए जो है हमारी मुखिया बात करेंगी और भी हमारे जो है बड़े नेता बात करेंगे। सुधीर सिंह जो है इस सहजनवा विधानसभा के बेटा है। मैं नेता नहीं बनना चाहता हूँ, मैं यहाँ का बेटा बनना चाहता हूँ। और सुधीर सिंह जो है कि सिर्फ इस विधानसभा की बात करेंगे और निश्चित रूप से इस विधानसभा में जिन भी स्थितियों में, जिन भी तरीके से जो है कि यहाँ पर लोकल तरीके से हमको यहाँ पर रोजगार की बात की जाए, आमी नदी की सफाई की बात की जाए, पाली ब्लॉक में रेगुलेटर की बात की जाए, इन सारे मुद्दों पर मुझे चुनाव लड़ना है और मैं सहजनवा विधानसभा के बारे में जानता हूँ और सुधीर सिंह जो है कि सहजनवा विधानसभा के ही बारे में बात करेगा।
आमी नदी की आपने बात की, बाढ़ एक समय प्रमुख समस्या है इस विधानसभा क्षेत्र को लेकर के। आप बाढ़ को लेकर के क्या सोच रखते हैं, कैसे बदलाव होना चाहिए, किसको जिम्मेदार मानते हैं?
अरे भाई, जिम्मेदार इसमें क्यों नहीं माना जाएगा? आप बताइए, अगर बंधे का बंधे का बंधे का निर्माण होता, भाई अब मैं तो भारतीय जनता पार्टी को ही मानूंगा ना।
नहीं नहीं, मेरा सवाल वही है, किसको जिम्मेदार मानते हैं और क्या बदलाव होना चाहिए, क्या बदलाव होना चाहिए?
आप बताइए कि आप, ये होम टाउन है मुख्यमंत्री जी का, अंटौरा, बनौरा, कटका, कैली, कुल्हुई, तेनुअन, आप आप तो पाली ब्लॉक में चले जाइए, आप जो है कि अभी छताई, मंजरिया, सब जगह यहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से बाढ़ का जो है कि स्थितियाँ हैं, कैसा यहाँ पर जो है कि बाढ़ आ रही है। अब हमेशा आमी नदी में जो है कि एक यहाँ से लेके वहाँ तक बंधे का निर्माण हो जाए, अभी अपने आप जो है कि बाढ़ से निजात मिल जाएगी। और होना चाहिए। करोड़ों करोड़ों रुपया यहाँ पर जो है कि ये लोग लगाते हैं अपने जो है पोस्टर, बैनर और इन सब अपना प्रचार करने में, उसी में से थोड़ा सा धन निकाल के भाई आप बंधा भी बनवा दीजिए। क्यों बंधा नहीं बनवा रहे हैं? अभी तो एक सर्वे में आया था, आईटीआई के तहत किसी ने मांगा था तो पच्चीस हजार कितना था, अट्ठारह हजार करोड़ रुपया जो है कि इन लोगों ने सिर्फ अपने जो है कि सिर्फ ऐड में दे दिया। किस तरीके से तरीके से जो है कि ये लोग देश को लूट रहे हैं भैया, मैं तो समझ नहीं पा रहा हूं। मगर फिर भी मुझे जो है कि इन लोगों से और किसी से कोई बात नहीं करनी है। सहजनवा विधानसभा में मैं जो है कि मैं, जब से मैं होश संभाला हूँ, पांच बार पांच बार जो है कि मैं मेरे सामने विधायक बनकर चले गए लोग, और मैं देखता हूं तो यहाँ पर मुझे बहुत कष्ट की बात है कि सहजनवा विधानसभा में यहाँ पर जो है कि हमेशा लोग छले जाते हैं, छले ऐसे जाते हैं जो, जो लोग विधायक होते हैं कभी मुद्दे पे बात ही नहीं करते हैं, कभी विधानसभा में खड़े होकर बोलते ही नहीं है। हाँ, उनका बेटा सुधीर सिंह विधायक होगा तो सबसे पहले जो है कि जमीनी बात, उनके जमीन की लड़ाई सीधे विधानसभा में खड़ा होकर करेगा। उसके बाद जो है कि यहाँ सहजनवा विधानसभा के लोग देखेंगे कि हाँ सुधीर सिंह को भी नेता चुने हैं और इसके पहले भी लोगों लोगों ने नेता चुना। कोई रिटायर्ड आदमी था, कोई सोने वाला आदमी था, कोई पिक्चर बनाने वाला आदमी था, हर कोई जो है सब कोई सबके सामने है, इसमें कोई चीज़ किसी से छुपा हुआ नहीं है।
बात करें अगर हम चुनाव को लेकर के, जातिवाद एक फैक्टर रहता है हर जगह को लेकर के।
हम्म।
आपके वहाँ ब्राह्मण बाहुल ऐसा माना जाता है ब्राह्मण, क्योंकि अगर हम चुनाव के गणित को देखें तो अधिकतर विधायक ब्राह्मण चुने गए, इसको कैसे फैक्टर देखते हैं?
कौन कह दिया? अरे भाई, ब्राह्मण कहाँ चुने गए? कब ब्राह्मण चुन लिए गए बता दीजिए हमको।
नहीं, वर्तमान में भी अगर हम बात करें,
वर्तमान में ब्राह्मण चुन लिए गए, उनको कौन ब्राह्मण मानता था?
नहीं नहीं, मेरा सवाल आपने नहीं समझा।
अरे उनको ब्राह्मण नहीं माना जाता था। मेरी बात भी तो सुन लीजिए। रविंदर सिंह जो है कि यहाँ के एक नेता थे राजपूतों के, कि जब वो चलते थे तो उनके पीछे जो है काफिला निकल जाया करता था। रविंदर सिंह के नाम पर राजपूत समाज का पूरा वोट जो है कि शीतल बाबा के साथ जुट गया, ब्राह्मण समाज का वोट जुटा ही। सैथवार समाज में जीएम सिंह जो कि यहाँ से छोड़कर दूसरे विधानसभा चले गए थे, सैथवार समाज के लोग जो है कि अपने आप को ठगा हुआ महसूस किए, इस वजह से सैथवार समाज का वोट चला गया और जीएम सिंह के साथ जो है कि नहीं रहे वो लोग। तो और सारे वोट जो है कि सब मिल के बहत्तर हज़ार हुआ, तो चालीस हज़ार कभी पार ही नहीं किया था। ये तो पहली बार ऐसा है कि चालीस हजार पार कर गए, और भी प्रत्याशियों के नाते, न तो ये हमेशा बीएसपी की सीट रही है। आप देख लीजिए उठा के सन छियानवे से जीएम सिंह पहली बार यहाँ पर चुनाव लड़े तो एक हजार वोट से हारे, दूसरी बार चुनाव लड़े तो दस हजार से जीते, तीसरी बार जो है कि चुनाव लड़े तो महज ढाई हजार वोट से हारे। उस समय भी कोई पार्टी यहाँ से नहीं जीती थी, न समाजवादी, न भाजपा, न सपा। वहाँ निर्दल एक व्यक्ति जीता था अपने पिता के नाम को लेकर, उस सहानुभूति के वोट के नाते। और जो है कि फिर उसके बाद जो है कि हमारे ही समाज के ब्रजेश सिंह को देखिए, पंद्रह दिन के अंदर वो जो है कि गोलगप्पे की तरह उठाएं और जो है कि दस हजार वोट से जो है कि विजयी होकर यहाँ से गए। और उसके बाद फिर जीएम सिंह आए, तो मैं आपको बताया है कि यहाँ के लोगों को छल के गए थे, इस वजह से यहाँ के लोग जो है कि उनको एक्सेप्ट नहीं किए।
जनता में आप लोग जा रहे होंगे, क्या रुझान देखने को मिल रहा है?
ये तो आप ही लोग मीडिया कर्मी हैं, आप सब लोग जो है कि
नहीं नहीं, मैं एज ए प्रत्याशी आपसे पूछना चाह रहा हूँ।
हमको तो बहुत सहयोग मिल रहा है। थोड़ा सा कैमरा उधर घुमा दीजिए, जहाँ खड़े होते हैं सुधीर सिंह वहाँ वैसे ही काफिला खड़ा हो जाता है। तो ये तो सभी जनता का प्रेम और सहयोग मिल रहा है, इसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ।
एक आखिरी सवाल करना चाहेंगे, कई सारे आरोप प्रत्यारोप पिछले दिनों आपके ऊपर भी लगे हैं, चूँकि अब तो चुनाव में हैं आप विधायक के तौर पे और विधानसभा का प्रतिनिधित्व करने के लिए बसपा ने आपको यहाँ से कैंडिडेट भी बनाया है, क्या देखते हैं उसका कुछ फ़ायदा नुकसान होगा?
सब फर्जी थे, आप आप देखे होंगे सारे जो है कि आरोप जितने भी मेरे ऊपर आरोप लगे हैं सब फर्जी हैं। और आप आप देखिए, जब भी मैं ब्लॉक प्रमुख का जब चुनाव लड़ रहा था, जब मैं ब्लॉक प्रमुख का चुनाव लड़ रहा था उस समय में मुझे लगता है कि एक बार मेरे पत्नी का और मेरा पर्चा खारिज कर दिया, सारे लोग मुझे निर्विरोध चुन लिए थे। उसके बाद भी सबको लगा, उसके बाद डीएम साहब ने जो है कि मेरा जो है कि ज़बरदस्ती पर्चा खारिज करवा दिया। लोग कहते हैं, पता नहीं अब डीएम साहब ने करवाया किन भी कारणों से। फिर दोबारा जो है कि पर्चा भरा गया, फिर जो है पर्चा खारिज हो गया। उसके बाद जो है कि फिर दोबारा कोई भरने वाला नहीं था। फिर तिबारा जो है कि जब पर्चा भराया गया तो भारतीय जनता पार्टी ने दोनों सीटों से जो है कि चुनाव लड़वाया और दोनों सीटों से जो है कि स्थिति ये थी, एक जगह सात सौ से मैं चुनाव जीता और दूसरे जगह से, एक जगह से मेरी पत्नी छः सात सौ से चुनाव जीती और दूसरे जगह से मेरे चाचा जी आठ सौ से चुनाव जीते। तो खैर जो है कि अगर मैं ज़बरदस्ती किया रहता तो इसी से यही अंदाज़ा लग जाता है कि मैं ज़बरदस्ती करता हूँ कि लोग यहाँ की जनता मुझे प्रेम करती है। अब तो मतपट खुलेगा, वोटिंग पड़ेगा, अगर जो है कि वोट आपको अगर कम गिनने को मिल जाए तो मान लीजिएगा कि सुधीर सिंह गलत हैं, अगर वोट आपको जो है कि सही से मिल जाए तो मान लीजिएगा कि इस दुखी भाई के साथ जो है कि पूरी जनता खड़ी है।
तो ये थे हमारे साथ सहजनवा विधानसभा से बसपा के कैंडिडेट सुधीर सिंह। आपको बता दें कि काफ़ी चर्चित चेहरा रहे हैं विगत कई दिनों, विगत कई वर्षों से, दिनों से नहीं हम कहेंगे, विगत कई वर्षों से, और वर्षों इन्हें प्रमुख भी रहे हैं पिपरौली विधानसभा क्षेत्र से, और युवा हैं, अच्छे वक्ता के रूप में भी इनकी गिनती होती है। तो चुनावी इस महासफर में हमारा जो ये कारवां है वह लगातार जारी रहेगा। बने रहिए हमारे साथ।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।